परिचय मेरे लिए खरीद लाओगी वन्शिका ठीक है मा आपको कितने की आवशक्ता होगी मुझे एक प्रतिरूप के लिए 16 की आवशक्ता पड़ेगी मैं 5 फ्रॉकों पर प्रतिरूप चाहती हूँ इसलिए मुझे 16 गुना 5 यानी 80 बटन खरीदने होंगे बिल्कुल ठीक बन्शिका बच्चों इस पार्ट में आप बीजगनित के बारे में सीखेंगे उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे बीजगनित को परिभाशित करना चर राशी को परिभाशित करना सामान ने अंक गणितिये गुण धर्मों को व्यक्त करने के लिए चर का उप्योग करना जया मितिये अवधारणाओं को व्यक्त करने के लिए चर का उप्योग करना वास्तविक जीवन की समस्याओं का अनुवाद बीजिये वेंजकों में करना बीजिये समिकरणों को हल करना चर की संकल्पना अनन्या लकडी के त्रीकोण का उप्योग करके नृत्याकृतियां तैयार करती है एक दिनों से अपनी सहेली रीता से दस ऐसी नृत्याकृतियां तैयार करने का एक निवेदन मिलता है अनन्या को उन्हें बनाने के लिए कितने त्रीकोडों की आविशक्ता होगी नृत्याकृतियों को ध्यान से देखो अनन्या इसे बनाने के लिए 9 त्रीकोडों का उप्योग करती है इसलिए दस नरत्याकृतियों के लिए अनन्या नौ गुणे दस पराबर नब्बे त्रीकोणों का उपयोग करेगी। रीता की चाची इन आकृतियों को देखती है और उन्हें इतना पसंद करती है कि वो पचास ऐसे नग बनाने का आदेश दे देती है। अनन्या इन पचास नरत्याकृतियों में कितने त्रीकोणों का उपयोग करेगी। अनन्या द्वारा उपयोग किये जाने वाले त्रीकोणों की संख्या इस्थिर है। हाला कि उसके द्वारा उपयोग किये गए कुल त्रीकोणों की संख्या उसके द्वारा तैयार की गई निरत्याकृतियों की संख्या के आधार पर बदलती है। इसलिए हम निम्निलिखित व्याख्या द्वारा समान नहीं करण कर सकते हैं। यदी अनन्या एन निरित्याकृतियां तैयार करती है, तब उसे नौ गुणे एन त्रीकोणों की आविशक्ता होगी। बीजगनित गनित का एक खंड है, जो वनमाला की अक्षरों के साथ संख्याओं को दर्शाता है। विभिन उत्तर प्राप्त करने के लिए अक्षरों को विभिन संख्याओं से बदला जाता है। इसलिए चुँकि अक्षर का संख्यात्मक मान घरता बढ़ता है, उन्हें चर क रहा जाता है। आए कुछ और वास्तविक जीवन की परिस्थितियों को देखते हैं, जिसमें बीजगनित का उपयोग किया जाता है। राजू एक हाउसिंग स्वसाइटी में कारों को साफ करता है, वह प्रत्यकार को साफ करने के 200 रुपए लेता है। राजू की कुल आए चरके रूप में व्यक्त कीजिए। राजू की कुल आए उसके द्वारा साफ की गई कारों पर निर्फर है। मान लीजिए कि वो N कारें साफ करता है। राजू द्वारा एक कार को साफ करने का मूले 200 रुपए है। तो राजू द्वारा N कारों को साफ करने का मूले 200 गु कुल आमदनी है 200 N रुपै आईए एक और उधारण देखते हैं रिया अभी पांच वर्ष की है आपसे दस वर्षों बात की उसकी आयू ग्यात कीजिए एक चर के साथ व्यंचक का समाने करण कीजिए अभी रिया की आयू पांच वर्ष है दस वर्ष पस्चात रिया की आयू पांच जमा दस होगी एम वर्ष पस्चात रिया की आयू पांच जमा एम होगी इसलिए अपसे एम वर्षों के पस्चात रिया पांच जमा एम वर्ष की हो जाएगी अंक गणितिये गुण एवं चर आये अपचरों की सहायता से कुछ और अधिक उप्योग होने वाले अंक गणितीये गुणों को वेक्ट करते हैं, ये कुण है, करम विनिमय कुण, सहाचर रगुण, वितरण गुण, आये, प्रतीक बिंधूं को संग्शेप में देखते है, करम विनिमय कुण, दू संख्याओं का जोड और गुणा क्रम विनिमे होता है। सभी संख्याओं के लिए सत्य है। अताहा हम इसका चरों के साथ निमने रूप से सामान नहीं करण कर सकते हैं। और गुणा के क्रम में बदलाओ उनके योग और गुणन को प्रभावित नहीं करता है। कोश्ठक में 9 जमा 8 जमा 7 तथा 9 जमा कोश्ठक में 8 जमा 7 बराबर हैं। कोश्ठक में 5 गुणा 6 गुणा 4 तथा 5 गुणा कोश्ठक में 6 गुणा 4 भी बराबर हैं। साचर्य कुण धर्म सभी संख्याओं के लिए सत्य है। अताहा हम इसका चरों के साथ निम्न रूप से सामा नहीं करण कर सकते हैं। कोश्ठक में A जमा B जमा C बराबर है। वितरन गुण इस व्यंचक को देखिए। पांच गुणा कोश्ठक में 8 जमा 9 इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। पांच गुणा 8 जमा 5 गुणा 9 ये कुण योग पर गुणन की वितरनता के रूप में जाना जाता है। यह सभी संख्याओं के लिए सत्य है। हम अताहा इसका चरों के साथ निम्न रूप से सामा नहीं करण कर सकते हैं। कुष्ठक में A जमा B गुणा C पराबर है। जयामितिये अवधारणाएं एवं चर। चर की अवधारणा जयामिति के लिए बढ़ाई जा सकती है। उधारणार्थ व्रित्यका व्यास उसकी तृज्या का दुगना होता है। इसे इस प्रकार भी व्यक्त किया जा सकता है। व्यास बराबर दू गुणा तृज्या या D बराबर दू गुणा R, जहाँ D और R दोनों चर हैं। यदि R का मान बदलता है, तब D का मान भी बदल जाता है। आईए परिमाप और इक्षित्रफल को व्यक्त करने के लिए चरों का उप्योग करते हैं। परिमाप, किसी भी दो आयामी आकरिती की परिथी, उसके खेरे की लंबाई होती है। आयत ABCD का परिमाप AB जमा CB जमा DC जमा DA होगा। हम जानते हैं कि आयत की सम्मुख भुजाएं समान होती हैं। इसलिए लंबाई के लिए DC पराबर AB पराबर L और चोड़ाई के लिए DA पराबर CB पराबर B। यदि परिमाप को चर P के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, तब P बराबर L जमा B जमा L जमा B होगा। जो की बराबर होगा 2L जमा 2B के। जो बराबर होगा 2 कोष्ठक में L जमा B के। चर P, चरों L तथा B के साथ बदलने से बदलता है। वर्ग का परिमाप को चर P के द्वारा दर्शाया जाता है, तब P बराबर S जमा S जमा S जमा S यानि 4S होगा। चर P का मान 4S के साथ घर्टा बढ़ता है। क्षित्रफल आयत A, B, C, D का क्षित्रफल लंबाई गुणा चोड़ाई है। यदि क्षित्रफल को चर A, लंबाई को L तथा चोड़ाई को B के द्वारा प्रदशित किया जाता है, तब A बराबर L गुणा B होगा। चर A, चरो L तथा B में आत्म मोलियांकन प्रश्न को ध्यान पूर्वक पढ़ें तथा सही विकल्प पर क्लिक करें। बी जिये व्यांजक अंकगणितिये व्यांजक जोड़, घटा, गुणा और भाग की सहयता से संख्याओं के बीच संबंध स्थापित करती है। यहां कुछ अंकगणितिये व्यांजक हैं। एक अंकगणितिये व्यांजक का परिणाम इसे हल करके निर्धारित किया जाता है। आईए, इन में से प्रतेक अंकगणितिये अभिव्यक्ति को हल करते हैं। बीजिये व्यंजक चार अंक गनितिये संक्रियाओं की सहायता से संख्याओं और चरों के बीच संबंद स्थापित करता है। यहां कुछ बीजिये व्यंजक हैं। एक बीजिये व्यंजक का परिडाम निर्धारित किया जा सकता है जब केवल व्यंजक में चर का मान ग्यात आईए हम चरके विशिस्ट मानों के लिए इन में से प्रत्य एक BGA वेंजकों को हल करते हैं BGA वेंजकों की संडचना आईए अब हम कुछ BGA वेंजक लेते हैं तथा उनकी संडचना किस प्रकार से की गई है उसे समझते हैं तीन गुणा N जमा बारा N को सर्वप्रथम तीन से गुणा किया जाता है एवं ततपश्चात परिणाम में बारा जोड़ा जाता है Y भाग साथ जमा पांच Y को सर्वप्रथम साथ से भाग दिया जाता है ततपश्चात परिणाम में पांच जोड़ा जाता है कुष्ठक में R घटा 8 गुणा 14 8 को सर्वप्रथम R से घटाया जाता है ततपस्चात परिणाम को 14 से गुणा किया जाता है 6 जमा 3 गुणा कुष्ठक में M घटा 12 M से सर्वप्रथम 12 को घटाया जाता है ततपस्चात अंतर को 3 से गुणा किया जाता है एवं परिणाम में 6 जुड़ा जाता है 56 भाग कोश्ठक में S गुणा 3 S को 3 से गुणा किया जाता है एवं तदपश्चाथ गुणन को 56 से विभाजित किया जाता है आईए अब हम BGA वेंजकों की सहायता से कुछ वास्तविक जीवन की परिस्थितियों को व्यक्त करते हैं केशव एक टॉफी और एक चॉकलेट खरीता है चॉकलेट टॉफी से 20 रुपए महंगी है टॉफी की कीमत अनुसार चॉकलेट की कीमत की व्याख्य कीजिए यदि टॉफी की कीमत X रुपए है तब चॉकलेट की कीमत X जमा 20 होगी समीरा 200 रुपए की कीमत की एक किताब और 30 रुपए प्रती नोट बुक की कीमत से कुछ नोट बुकें खरीती है एक बीजिये वेंजग की रूप में समीरा दौरा खर्च की गई कुल राशी की व्याख्य कीजिए यदि वाई समीरा दौरा खरीदी गई नोट बुकों की संख्या है तब नोट बुकों पर समीरा दौरा खर्च की गई राशी 30 गुणा वाई यानि 30 वाई है किताबों और नोट बुकों पर समीरा दौरा खर्च की गई कुल राशी 30 वाई जमा 200 है आईए एक और उधारण देखें पांच वर्ष के पश्चात राजेश के पिदा की आयू राजेश की आयू की तीन कुना होगी आपसे पांच वर्ष पश्चात राजेश की आयू के अनुसार पिदा की आयू व्यक्त कीजिए यदी राजेश की आयू एवर्ष है तब बीजिये समीकरण आये इस कथन पर विचार करते हैं चार घटा तीन बराबर एक इसे गणितिये रूप में इस प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है इस तरह के गणितिये व्यनजक को अंकिये व्यनजक के रूप में भी जाना जाता है अब गणितिये व्यनजक पर विजार करते हैं ती घटा पांच बराबर दो ये गणितिये व्यनजक एक बीजिये समीकरण है एक बीजिये समीकरण एक या एक से अधिक चरों का होता है आईए अब हम समीकरण के दो गुन धर्मों को देखते हैं एक किसी एक समीकरण के दो पक्ष होते हैं बायापक्ष या LHS तथा दायापक्ष या RHS दो बराबर का चिन LHS एवं RHS को बराबर करता है आईए अब हम सभी पुराने बीजिये व्यानजक को बीजिये समीकरण के रूप में व्यक्त करते हैं X जमा बीस बराबर पच्चीस 30Y जमा दो सो बराबर ग्यारा सो कुष्ठक में A जमा पांच गुणा तीन बराबर 45 एक चरका वो मान जिसके लिए एक समीकरण संतुष्ट हो जाता है उसका हल कहलाता है आईए अब हम बीजिये व्यानजक के उधारण पर पुनर विचार करते हैं केशव एक टॉफी और एक चॉकलेट खरीदता है चॉकलेट की कीमत टॉफी की कीमत से 20 रुपए अधिक है यदि केशव दोरा चॉकलेट पर 25 रुपए खर्च किये गए तो टॉफी की कीमत क्या है एक बीजिये समीकरण बनाएए तथा इसका हल ग्यात कीजिये यदि टॉफी की कीमत एक्स रुपए है तब चॉकलेट की कीमत एक्स जमा 20 होगी किन्तु चॉकलेट की कीमत 25 रुपए दी गई है इसलिए एक्स जमा 20 बराबर 25 है ये समीकरण सत्य है यदि X कमान पाँच है इसलिए X बराबर पाँच समी करन का हल है इसका मतलब है कि टौफी की क्यमत पाँच रुपए है आईए एक और उधारन को देखते हैं समीरा 200 रुपए क्यमत की एक बुस्तक तथा 30 रुपए प्रती नोटबुक की क्यमत की कुछ नोटबुकें खरीती है यदि समीरा कुल 1100 रुपए की राशी खर्च करती है तो नोटबुक की क्यमत ग्याद कीजिए एक बीजिये आत्म मूलियांकन आईए जाचे की अब तक आपने क्या सीखा बीजिये समीकर्णों का उनके हल के साथ मिलान कीजिये साहरांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं बीज गनित गनित का एक खंड है जो वनमाला के अक्षरों के साथ संख्याओं को दर्शाता है वनमाला के अक्षर जो संख्याओं को दर्शाते हैं चर कहलाते हैं चर के विभिन मान होते हैं अंक कनितिय गुणों को व्यक्त करने के लिए चर का उप्योग किया जाता है। समीकरण में चर का वहमान जो बीजिय समीकरण को संतुष्ट करता है, उसका हल कहलाता है। झाल झाल